दोस्तो अगर जो आप WhatsApp पे वीडियो सेंड कर रहे हो और वो वीडियो बार बार घूम रहा है गोल गोल में ya तो री ट्राइ लिक लहा है या तो रेड कलर का हो जा रहा है या किसी भी तरह से सेंड नहीं हो रहा है यह मान के चलो चाहे जो भी आपके WhatsApp में प्रॉपलम है है सें वीडियो बहुत ही छोटा है दोस्तों, एक ग्रेंड मिनेट का वीडियो बनेगा, एक ग्रेंड मिनेट में आपको problem solve कर दूँगा, सबसे पहले आपको करना क्या, WhatsApp उपेन करना है, उपेन करने के बाद यहाँ पे थिरी बिंदी है जो, उस पे आपको क्लिक करना है, जब आप आपको storage and data वाले option पे क्लिक कर देना है, storage and data वाले option पे आप जब क्लिक करोगे, तो आपके सामने यह वाला interface आएगा, अब यहाँ पे दोस्तों, दो option मिलेगा, एक manage storage, एक network storage, यह है हमारा दोनो problem, तो इस problem को एक एक कर गे हम solve करेंगे, सबसे पहले हमारा चो यह network use है, आपको नीचे जाना है, नीचे जाने के बाद, यहाँ पे एक option आपको मिलेगा, reset का, तो आपको reset वाले बटन पे क्लिक करना है, और एक बात और, यह reset वाले बटन पे क्लिक करने से, आपका chat वगेरा डिलीट नहीं होगा, आपका WhatsApp डिलीट नहीं होगा, जो network का use data है, reset वटन को क्लिक करने के बाद, आपको क्या करना है, वीडियो को send करना है, यहाँ पे दूस्तों 50% chances बनता है, कि फिर से वीडियो send होने लगे, लेकिन कोई guarantee नहीं है कि होगा ही, क्योंकि हमको दो नम्मर का भी setting complete करना है, तो दो नम्मर का setting complete करने के लिए आपको एक step back आना ह यहाँ पे आना है, जहां से हमने यहाँ पे गया था, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद, यहाँ पे एक option आपको उपर मिलता है, manage storage का, आपको manage storage वाले option पे क्लिक करना है, manage storage वाले option पे आप जैसे क्लिक करोगे दोस्तों, तो आपको यहाँ पे एक graph दिखाएगा, यह वाला graph अगर जो ये graph पीला में है मानने के चलो पीला कलर में है चाहारा कलर में है तो फिर दोस्तो आप सेफ जोनू हो कई बार ऐसा होता है कि ये graph दोस्तो पुरा फूल हो जाता है यहाँ पर आपको MB में दिखाएगा कि हमने 146 MB यूज के आए और हमारा जो storage है जो हमको फिरी में मिलता है वो 10 GB तक लगबग मिलता है तो इसको आपको देखना है कि अगर जो आप 10 GB में से 2 GB भी यूज कर लिए हो 2 GB ठीक है यूज कर लिए हो तो यह मानने कि चलो आपका जो WhatsApp का जो storage है वो फूल हो गया है तो इस storage को क्या करना रहता है आपको delete करना रहता है तो दोस्तो यहापे storage delete करने का कोई option नहीं है तो storage delete करने का आपको एक ही option मिलेगा कि अपने WhatsApp को एक बार permanently delete कर दो फिर से दोस्तो उसी number से एक बार WhatsApp बना लो permanently delete करना दोस्तो बहुत ही असान है एकदम आपको करना क्या है यहाँ प्याना है आपको फिर से 3. पे क्लिक करना है यहाँ पे 3. पे क्लिक करने के बाद आपको setting वाले option पे क्लिक करना है setting वाले option पे क्लिक करने के बाद account पे आपको क्लिक करना है जो भी आपके WhatsApp का mobile number है जिससे आप WhatsApp बनाए हो mobile number डालके हैं पर delete account पर click करके अपने WhatsApp को permanently delete कर देना है permanently delete करने के बाद तुरंत फिर उसी number से अपने WhatsApp को बना लेना है बनाने के बाद आपका problem solve हो जाएगा वैसे तो पहले ही setting से problem solve हो जाना चाहिए लेकिन अगर जो नहीं हो रहा है और फिर दूसरा setting आप आपन कर रहे हो आपका storage वहाँ पे 2GV से जादा दिखा रहा है तो फिर दोस्तों आपको अपना WhatsApp permanently delete करना पड़ेगा उसके अलामा कोई chance नहीं है फिर permanently delete करके दुबारा जब बनाऊगे तो आपका problem solve हो जाएगा